हलो अब्रिवन कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके देखें मार्केट में गिरावट का दौर जारी है ट्रंप यूएस प्रसिडेंट बन गए फेड ने इंट्रेशेट कट कर दिया यानि अब ट्रंप की पॉलिसी क्या होने वाली है ये मार्केट को डिसाइड कर अब ये जो सेक्टर रोटेशन को जो हम कवर करने की कोसिस कर रहे हैं तो अब ये जो सेक्टर रोटेशन को जो हम कवर करने की कोसिस करें उसमें आज हम आपको लाइफ प्रूफ के साथ इनकी स्टैट्जी को बताएंगे जिससे आप अपना सेक्टर रोटेशन बिल्कुल लाइफ कर पाओगे ये मेरा प्रॉमिस है तो पेपर परिंग लेकर रेडी हो जाएए कैसे कैसे होना है क्यो अब इस बॉक्स से निफ्टी निकलेगी तभी कुछ निफ्टी में बनेगा यही है प्राइस एक्षन अगर आप फॉलो करते होगे तो यह सपोर्ट लेवल था जो हमने डिसकस किया था यह रेसिस्टेंस लेवल जो डिसकस किया था और मार्केट ने इतने न्यूज बेस के कंडिशन में भी प्राइस एक्षन को फॉलो किया और यही है रियल प्राइस एक्षन की पावर वही पर अगर हम बैंक निफ्टी पे आते हैं सीम कहानी बैंक निफ्टी की है कि बैंक निफ्टी यह उपर के रेसिस्टेंस लेवल पे है और यहां पर यह भी एक आल्मोस्ट box की तरह ही अपना dance कर रहा है यानि कुछ भी बड़ा movement आने के लिए nifty हो या bank nifty हो दोनों को इस box को तोरना जरूरी है वहाँ पर अब इतने बड़े event के बाद जहां तक मेरा मानना है nifty bank nifty की जो movement है वो बिलकुल इस तरीके से होने वाली है लेकिन जो सबसे ज़ादा पैसा कमा के देने वाला है वो है share यानि stocks specific आपको focus करना परेगा अगर आप intraday या swing में पैसा कमाना चाहते हैं क्योंकि मैं बता दू कि सायद आपने ध्यान दिया हो ना दिया हो जहां पर आप लोग से सुरू हो रही है हमारी stock market class सबसे बरी बात क्या है golden opportunity है कि आपको live market update मिलेंगे जिससे सीखते सीखते कमा सकोगे या नुकसान cover कर सकोगे जो पहले हम कभी नहीं देते थे यह आप लोगों की demand पर सुरू की गई है जिससे कि आप market की touch में रहते वे सीखते वे कमा सको और नुकसान cover कर सको intraday swing positional सब जगा कर सकोगे चाहे equity हो चाहे future हो चाहे option हो class live रहती है plus अब आपको video भी मिलेगा study material और चार ऐसे screener मिलेंगे जिसको लेने के बाद बच्चों की तरह market देखने की जरुवत बिल्कुल नहीं है तो अगर आप चाहते हैं लोगों से आगे रहना अगर आप चाहते हैं जो कि दस में नौ लोग लॉस में पूर 9 की counting में नहीं आना और अपनी खुन-पसीने की कमाई से पैसा कमाना तो 970-80-94321 पर कॉल कीजे और टीम से बात कीजे चलिए सुरू करते हैं तो जैसा कि मैंने का आप पेपर पिन ले लीजेगा उसमें देखे कभी आपने सोचा नहीं होगा कि दुनिया की कुछ बड़े फर्म जैसे Morgan Stanley, JP Morgan, Jeffries, S&P Global इनकी investment strategy क्या है या इनका criteria के है जो मैं अभी सिखाऊंगा proof के साथ, data के साथ और अभी उनकी position कहाँ पर है जो आपके तो ने FII बेच रहे है तो अभी वो कहाँ पर है उसको live दिखाऊंगा जिससे आप भी अपने portfolio को सफल कर सकोगे 1999 में Morgan Stanley, जिसे MSCIB कहते हैं उन्होंने एक ऐसा investment tool launch किया जिसकी मदद से investor sector rotation को समझ पाए इसका नाम है GICS यानि Global Industry Classification Standard जिसमें दो major point है पहला GICS हर company को sector, industry group, industry और sub industry के basis पर identify करता है दूसरा GICS Classification System चार लेवल में होते हैं इसमें 11 सेक्टर, 24 industry group, 69 industry और 158 sub industry है अब आप कहो के कैसे यह तो बहुत confusion create कर दिया मैंने बोला था ना कोई confusion नहीं रहेगा तो 11 stock market के sector है यहाँ पर energy, material, industry, utility, healthcare, financial उसके बाद यहाँ पर consumer की दो variety है IT, communication service और real estate अब इस 11 में क्या होता है सफल चलता है कैसे चलता है समझने की कोसिस कीजिएगा तो अभी क्या हुआ, यह sector निकल क्या है, यह कैसे चलते हैं तो यह economy के लिए बहुत important है, right? क्योंकि economy में contribution देते हैं, इतना तो simple है अब यहीं पर सवाल आता है sector, rotation का की यह होता कैसे है तो अगर आप मेंसे कोई भी commerce का student होगा, तो वो economic cycle को समझता होगा लेकिन अगर जिसको नहीं आता है, मैं अभी तुरह तीजी भासा में समझा दूँगा इसका simple मतलब यह है कि economy में सारे sector एक साथ grow नहीं करते हैं उनकी एक cycle होती है, उनका एक step होता है, उनकी एक उमर होती है और उसमें कई सारे step में वो आगे बढ़ते हैं, कैसे समझने की कोसिस की जोगा अब ये cycle को प्लीज बहुत ध्यान से समझिएगा, हम कहां पे खरे हैं और क्या condition है सबसे पहले ये pick था, जहां से market गीरा है और ये आज की कहानी है यहां हम आज खरे हैं और यहां हम कुछ महने पहले खरे थे, ठीक है अब सिर्फ ध्यान से समझना की sector rotation economic cycle में होता कैसे और इस photo को समाल के रख लेना जिंदगी भर के लिए और proof तो अभी आएगा ही आएगा तो जब market pick पे होता है उस समय material, financial और energy sector में सबसे ज़्यादा investment होता है लेगिन जब market में downside आता है तो utilities, consumer staples और healthcare ऐसे तीन segment में investment आता है पता यहां हमें क्या-क्या जोड़ना होगा, यहां हमें जोड़ना होगा Trump, हमारी सरकार, ठीक है अगर जब market का एक bull phase होता है, तो वहां पर business growth होता है, तब IT, consumer dictionary वो चलती है जब recession रहता है तो consumer और financial service, जब recovery आती है तो real estate और capital good अब कहोगे यह तो बाते हो गई, नहीं, चार्ट खोलो, जब पाऊगे कि market high के पास था, उसमें energy और financial sector और material में आग लगी भी थी उससे पहले के process में आ जाओ, उससे थोरे से पहले process में आ जाओ, तो IT सेक्टर नीचे से खतरनाक level पे चला था, consumer वाला खतरनाक level पे चला था और जब recovery होई थी तो आप गौर करना, आपका real estate capital goods share बहुत जादा चला था प्लीज I will request चार्ट पे ये मिलाईएगा, तभी आपको समझ में आएगा, अब इसका proof यहाँ पर कैसे है, बट ये cycle दोस्त आपके पूरे portfolio की जिन्दगी बदल सकता है, ठीक है ना, अगर ये cycle समझ में आया, मेरी बात समझ में आई तो वीडियो को like जरूर कीजेगा, और आप क्या agree करते हैं कि हाँ अभी consumer, healthcare, utilities का जमाना है या कोई other sector है, तो comment में जरूर बताइए, देगे ये चार्ट अपने आप में बहुत example दे रहा है, one by one समझने की कोसिस करते हैं, paper pen में लिख सकते हैं, पुरानी cycle से कर आप देखोगे न, तो 2020 का जो fall था COVID के कारण, उसके बाद healthcare, यानि pharma के share खूब चले थे, जो अभी downside में, यही तो है, recession आया नहीं, तो हम वहाँ से next phase में जाना शुरू किये, यह तो आया नहीं, नेकि next phase में जाना शुरू किये, यानि recovery के time 2020 में, real estate के share खूब चले, मैं year wise बता रहा हूँ, उसके बाद IT का share भागा, step by step भाग है ना, और उसके बाद आने वाला time, 2023, एनर्जी से related था, solar, renewable, दबा के भागे, pinnacle of success, successful हुआ, और अब हम फिर से डाउन फिर, वाले condition में बैठे हैं, जहाँ, utilities, consumer steples, और healthcare पर focus आप कोगे, आपकी बात को year wise तो माल लिया, बट कुछ data दिखा दो तो विस्वास आ जाए, त fundamental analysis सीखोगे तब ही आएगा, हमारा app तो उम्मीद करते हूं, डाउनलोड कर लिया होगा, तो वहाँ पर आप चेक कर ले ना, fundamental का course, यह जो data है ना, लाश के कुछ हपतों का FPI का data है, आप लोग खाली इसमें परेशान हो, वो बेच रहे हैं, बेच रहे हैं, हाँ बेच रहे 15-9-2024, 30-9-2024, और 15-10-2024 का data लिया है, ठीक है, अब बहुत ध्यान से समझें, यह आपका utilities, यह consumer durables और यह healthcare है, बराबर, अब सिर्फ आप यह देखते जाएं, utilities में किस तरीके से buying बढ़ती गई है, और यह करोर में figure है, भूलिएगा मत, consumer durables में किस तरीके से buying हुई है, 31-8 में ही घर हैं, यानि 9 भी पकर लीजे, उसके बाद देख लीजे, healthcare में किस तरीके से buying हुई है, तो यह जो data है, साफ साफ बता रहे कि भाईया, यह लोग 9 में में या 31 का है, यानि पहले से थोड़ा थोड़ा खरीदा, यानि खरीते खरी economic cycle को follow किया, without if and but, जहां पर हम सिर्फ बेच रहे हैं, बेच रहे हैं, वो क्या अच्छा कर रहे हैं, क्या वो सच में सही तरीका follow कर रहे हैं, या नहीं कर रहे हैं, जब हम उस पे नजर डालते हैं, तो आखे खुल जाती है, या खेल तो दूसरा चल रहा है, और यह उन्हों क्योंकि जब हम fundamentally analysis करते हैं ने investment के लिए, तो जब तक हम sink नहीं बनाते हैं, एक एक चीजों को नहीं जोडते हैं, अब कहोगे जोडने का sense क्या है, उस पे भी आते हैं, क्योंकि पूरी कहानी समझनी बहुत ज्यादा, जरूरी है, अभी इस वीडियो में अगर आप गौर कर तो bottom कहां बनेगा, इसको हमने बताने की कोसिस की है, कोई bottom प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है, बट अगेन इस तरह का data, technical level का, वो क्या-क्या add हो रहा है, तो समझो, उस technical level पर economic cycle को मिलाते हैं, क्या होगा, techno fund analysis, जिससे एक investor long term में, तो क्या हुआ, उसको सोच भी है, मैं क्यों ख चीजों को जब techno funda मिलाता है, तो भाया, अगर आपको fundamental analysis सीखनी हो, तो हमारे app को download कर सकते हैं, link description में, क्योंकि जब fundamental सीखते हैं, तो technical plus fundamental का combo, आपको एक अलग level पर लेकर जाता है, fundamental और technical का combo, क्योंकि हम जब techno funda analysis करते हैं, तब समझ पाते हैं, अरे वाह, economic cycle पकरी, FPI पकर साथ में technical का level पकरा और तब investment की शुरुआती, कैसे लगी वीडियो, कमेंट में बताईए और लोगों के साथ share कर दीजे